नमस्कार दोस्तों, क्या होता अगर mammoth दुनिया में आज भी जिंदा होते? mammoth दुनिया के सबसे बड़े जानवरों में से एक थे और आज के समय में mammoth के सबसे करीबी रिश्तेदार एशियन हाथी हैं। दोस्तों, mammoth का साइज एक अफ्रीकन हाथी जितना ही हुआ करता था। वहीं एक वूली mammoth की हाइट 9 से 11 फुट की हुआ करती थी। अब आप खुद ही सोचिए कि इतने विशालकाय जानवर अगर आज के समय में ज़िंदा होते तो इंसानों को या इन जानवरों को किन-किन मुश्किलों का सामना करना पड़ता। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि आखिर ऐसा क्या हुआ कि यह जानवर इस धरती से पूरी तरह से नष्ट हो गए। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आपको मिलेगी एकदम ऑथेंटिक जानकारी, वो भी एकदम आसान भाषा में। तो दबा दीजिए इस लाल बटन को। mammoth का वजन 6 टन तक हुआ करता था। वहीं एक स्टेप mammoth का साइज इनसे भी बड़ा हुआ करता था, जिसकी हाइट 13 से 15 फीट तक होती थी। वूली mammoth काफ़ी हद तक हाथियों जैसे ही नज़र आते थे, लेकिन इनके शरीर पर काफ़ी ज़्यादा बाल होते थे, जो कि इन्हें ठंड से बचने में मदद करते थे। लेकिन वूली mammoth के कान और पूंछ छोटे होते थे, साथ ही इनके काफ़ी लंबे और घुमावदार दांत भी हुआ करते थे। mammoth के जीवाश्म ऑस्ट्रेलिया और साउथ अमेरिका को छोड़कर दुनिया के हर हिस्से में पाए जाते हैं। mammoth के बारे में ऐसा माना जाता है कि ये आज से लगभग 10,000 साल पहले यानी धरती के आखिरी आइस एज के अंत में पूरी तरह से नष्ट हो गए होंगे। लेकिन वैज्ञानिकों का ये मानना है कि दुनिया में आखिरी mammoth की मौत सिर्फ 3600 साल पहले ही हुई थी। आइस एज के दौरान 1600 बीसी तक mammoth की एक छोटी सी पॉपुलेशन साइबेरिया के आइलैंड में बचने में कामयाब हो गई। लेकिन क्या होता अगर mammoth कभी नष्ट ही नहीं होते और आज के समय में भी इस दुनिया में मौजूद होते, और क्या होता अगर mammoth आज भी जिंदा होते? अगर mammoth आज भी मौजूद होते तो साइबेरिया जैसे ठंडे इलाकों में ही रहते। ये जानवर इस दुनिया से क्यों नष्ट हो गए, उनके बारे में सिर्फ एक ही कारण बताया जाता है कि, और वो है आइस एज। आइस एज के अंत में धरती का टेम्परेचर बढ़ने लगा था और क्योंकि ये जानवर ठंड में ही रहते हैं इसलिए ये धरती के बदलते टेम्परेचर को झेल नहीं सके। इसके अलावा जिन जानवर ये जिन चीज़ों को खाकर जिंदा रहते थे, बदलते टेम्परेचर के कारण वो भी खत्म होती जा रही थीं, इसलिए ये जानवर बदलते टेम्परेचर के कारण जिंदा नहीं रह सके। इसके अलावा एक और कारण बताया जाता है और वो है इंसान। धरती का तापमान बढ़ने लगा तो इंसान नई जगहों की तलाश में निकल पड़े और वैज्ञानिक ऐसा मानते हैं कि पुराने ज़माने में लोग mammoth का शिकार किया करते थे।
अगर mammoth आज भी ज़िंदा होते तो यह देखने में शायद अलग ही नज़र आते, क्योंकि इनको ना चाहते हुए भी खुद को गर्म इलाकों में रहने के लिए ढालना पड़ता और खाने के लिए दूसरे जानवरों के साथ कंपटीशन करना पड़ता। इसलिए mammoth पहले के मुकाबले ज़्यादा बुद्धिमान होते और गर्म इलाकों में रहने की वजह से इनके शरीर के बाल भी कम हो जाते। लेकिन इसके साथ ही ये हमेशा शिकारियों के निशाने पर रहते, क्योंकि इनके दांत बहुत ही महंगे होते थे। साइबेरिया में बर्फ़ पिघलने पर mammoth के जो दांत मिले उनका सिर्फ एक किलो हिस्सा ही सत्तर हज़ार रुपये में बिका था। इन्हें ज़्यादातर चीन के लोग खरीदते हैं, जिससे वो दवाइयाँ और ज्वेलरी बनाते हैं। इसलिए अगर ये ज़िंदा होते तो इन्हें हमेशा सुरक्षा की ज़रूरत पड़ती। पहले के समय जंगल में mammoth की तरह एक और प्रजाति हुआ करती थी, जिसे प्लेटीबेलोडन कहा जाता था, जो कि आज से लगभग 20 मिलियन साल पहले धरती पर पाए जाते थे। इन हाथियों को सूंड के नीचे एक लंबा सा जबड़ा होता था, जो कि उनकी सूंड से ही जुड़ा रहता था। ये ज़्यादातर एशिया, अफ्रीका और नॉर्थ अमेरिका के जंगलों में रहा करते थे, लेकिन धरती के बदलते तापमान के साथ ये भी नष्ट हो गए। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हमने आपको mammoth नाम के हाथी के बारे में बताया है कि क्यों ये हाथी कई सालों पहले धरती से नष्ट हो गए। उम्मीद है आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा। यदि अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, इसको शेयर कीजिए और ऐसी ही और वीडियोज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।